नमस्कार, आप देख रहे हैं Smart Business Plus दीपक कुमार के साथ और समय हो चुका है खेती किसानी की महत्वपूर्ण खबरों का। आज के वीडियो में हम सीखेंगे पपीते की unnat kheti kainse करें और कम समय में कम जमीन से लाखों रुपए की इनकम कैसे करें। इस वीडियो में आप खेत की हकाई से लेकर फल तोड़ाई तक सभी तरह की जानकारी प्राप्त कर पाएंगे, साथ ही उन्नतशील किस्मों का चुनाव कैसे करना है ये भी जान पाएंगे। तो यदि आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में घंटी के आइकन को दबाइए और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए। किसान भाइयों, बता दें कि पपीता पोषक तत्वों से भरपूर अत्यंत स्वास्थ्यवर्धक जल्दी तैयार होने वाला फल है। पपीते का पके तथा कच्चे रूप में प्रयोग किया जाता है। इसका आर्थिक महत्व ताजे फलों के अतिरिक्त पपेन के कारण भी होता है, जिसका प्रयोग बहुत से औद्योगिक कामों में होता है। इसीलिए पपीते की खेती की लोकप्रियता दिनों दिन बढ़ती जा रही है और क्षेत्रफल की दृष्टि से यह हमारे देश का पांचवा लोकप्रिय फल है। बात करें सबसे पहले उपयुक्त जलवायु कैसी होना चाहिए, तो पपीते की खेती की सबसे अच्छी उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में होती है, लेकिन समशीतोष्ण क्षेत्रों में भी अच्छी पैदावार होती है। शुष्क गर्म जलवायु में इसके फल अधिक मीठे होते हैं, परंतु अधिक नमी इसके फलों के गुणों को खराब कर देती है और पैदावार भी प्रभावित होती है। इसके उत्पादन के लिए तापक्रम 22 से 26 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच और 10 डिग्री सेंटीग्रेड से कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि अधिक ठंड तथा पाला इसके लिए शत्रु के समान होता है। तो इस समय काफ़ी अच्छा मौसम है, आप खेत की तैयारी करेंगे तो बरसात में आसानी से आप इसे लगा सकते हैं। बात करें भूमि के चयन की, तो पपीता किसी भी प्रकार की भूमि में उगाया जा सकता है, लेकिन इसकी सबसे अच्छी उपज में जीवाश्म युक्त हल्की दोमट या दोमट मृदा जिसमें जल निकास की अच्छी व्यवस्था हो, इसीलिए उसके लिए दोमट हवादार काली उपजाऊ भूमि अच्छी मानी जाती है, जिसका पीएच मान 6.5 से 7.5 के बीच होना चाहिए और खेत में पानी बिल्कुल भी नहीं भरा होना चाहिए। पपीते की खेती के लिए मध्य काली और जलोढ़ भूमि अच्छी मानी जाती है। बात करें भूमि की तैयारी की, पपीते की बागवानी के लिए अप्रैल से जून माह में भूमि की 2 से 3 गहरी जुताई करके 1.5 फीट लंबाई, चौड़ाई और गहराई के आकार के गड्ढे खोदकर कुछ दिनों के लिए खुले छोड़ दिए जाते हैं। इसके पश्चात गड्ढे की ऊपरी मिट्टी में 15 से 20 किलोग्राम पकी हुई गोबर की खाद व 1 किलोग्राम नीम की खली प्रति गड्ढे में भर देना चाहिए। बात करें उन्नतशील किस्मों की, तो पपीता में नियंत्रित परागण के अभाव और बीजीय प्रबंधन के कारण किस्में अस्थायी तथा एक ही किस्म में भिन्नता पाई जाती है। अतः फूल आने से पहले नर और मादा पौधों का अनुमान लगाना कठिन है। इनकी कुछ प्रचलित किस्में जो देश के विभिन्न भागों में उगाई जाती है और अधिक संख्या में मादा फूलों के पौधे मिलते हैं, जिनमें मुख्य है जैसे हनी ड्यू या मधुबिंदु, Coorg honey dew, Washington, Koi one, Koi two, Koi three, M F one, Pusa majesty मुख्य है।
और इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी किस्में हैं जैसे majesty Pusa, delicious Pusa, Punjab sweet Pusa delicious, joint Pusa dwarf, Nanna, म्यूरेंट, mutant आदि किस्में हैं। और इसके ये ऐसी किस्में हैं जो काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन रंग रूप में आती है और किसान भाई चुनाव करते हैं। और इनसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा आज के टाइम में मार्केट में डिमांडिंग पे बनी हुई है वो है रेड लेडी 786। अब आप कहेंगे कि रेड लेडी 786 क्या है, तो ये भी एक किस्म है, लेकिन इसमें कंपनी दावा करती है 80 से 1 क्विंटल पर पेड़ में फल उत्पादन की, और किसान भाई इसे लगाते भी हैं और अच्छा प्रोडक्शन भी लेते हैं। बात करें पौधशाला तैयार करने की, तो पपीते के उत्पादन के लिए पौधशाला में पौधों को उगाना बहुत ही महत्व रखता है। इसके लिए बीज की मात्रा एक हेक्टेयर में पपीते के लिए 500 ग्राम काफ़ी होती है। बीज पूर्ण रूप से पका हुआ, अच्छी तरह सूखा, शीशे की बोतल या जार में रखा होना चाहिए, जिसका मुंह ढका हो और 6 महीने से अधिक पुराना ना हो। उपयुक्त है कि बोने से पहले बीज को कैप्टॉन से उपचारित कर लेना चाहिए। इसके लिए 3 ग्राम कैप्टॉन 1 किलोग्राम बीज को उपचारित करने के लिए काफ़ी है। बीज बोने के लिए क्यारी जो जमीन से ऊंची उठी हुई है सक्रिय होनी चाहिए। इसके अलावा बड़े गमले या लकड़ी के बक्सों का भी प्रयोग कर सकते हैं। इन्हें तैयार करने के लिए पत्ती की खाद, बालू तथा सड़ी हुई गोबर की खाद बराबर भागों में मिलाकर मिश्रण तैयार होती है। जिस स्थान पर आप नर्सरी तैयार कर रहे हैं, जमीन की अच्छी तरह जुताई गुड़ाई करके समस्त कंकड़ पत्थर तथा खरपतवार निकाल कर साफ कर लेना चाहिए और जमीन को 2% फेरमिलिन से उपचारित कर लेना चाहिए। तीन बाई छः इंच के फासले पर पंक्ति बनाकर उपचारित बीज बो देना चाहिए और फिर एक बटे दो बाई दो इंच गोबर की खाद के मिश्रण से ढककर लकड़ी से दबा देना चाहिए ताकि बीज ऊपर ना रह जाए। यदि गमलों या बक्सों का उगा रहे हैं, उनका प्रयोग करके बीज को तैयार कर रहे हैं तो इनमें भी इसी मिश्रण का प्रयोग करें। बोई गई क्यारियों का सूखी घास या पुआल से ढक दें तथा सुबह व शाम हजारे द्वारा पानी देना चाहिए। बोने के लगभग 15 से 20 दिन के भीतर बीज का जमाव हो जाता है। जब इन पौधों में 4 से 5 पत्तियां निकल आए तो छोटे गमले छः आकार छः इंच के आकार में मिश्रण भरकर लगा देना चाहिए। जब पौधे खेत में प्रतिरोपण करने के लिए तैयार हो जाते हैं तो प्रतिरोपण करने से पहले गमलों को धूप में एक दिन रखना चाहिए और खेत में सदैव पौधे संध्या के समय लगाकर उचित पानी देना चाहिए। किसी भी हालत में पानी अधिक ना हो जाए और पौधों को तुरंत सड़न और उकटा का रोग लग जाएगा तो उससे भी बचाना चाहिए। बात करें पौधरोपण और दूरी की, तो पौध लगाने से पहले खेत की अच्छी तरह तैयारी करके खेत को समस्त कर लेना, समतल कर लेना चाहिए ताकि पानी ना भर सके। फिर पपीता की सघन व्यावसायिक बागवानी के लिए 50 बाई 50 बाई 50 सेंटीमीटर आकार के गड्ढे डेढ़ बाई डेढ़ मीटर के फासले पर खोद लेने चाहिए और प्रत्येक गड्ढे में 30 ग्राम BHC 10% डस्ट मिलाकर उपचारित कर लेना चाहिए और ऊंची बढ़ने वाली किस्मों के लिए वन एक दशमलव आठ बाई एक दशमलव आठ मीटर का फासला रखते हैं। जब पौधे 20 से 25 सेंटीमीटर हो जाए तो पहले से तैयार किए गए पौधों को 2 से 3 की संख्या में प्रत्येक गड्ढे में 10 सेंटीमीटर के फासले पर लगा देते हैं। पौधे लगाते समय इस बात का ध्यान रखते हैं कि गड्ढे का ढाल पौधे की तरफ हो और पौधे लगाने के बाद सिंचाई कर देनी चाहिए। पपीता लगाने का उचित समय अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर है और फूल आने के बाद केवल 10% नर पौधों को छोड़कर सभी नर पौधों को निकाल देना चाहिए। उनकी संख्या या फिर उनकी जगह पर नए पौधे लगा देना चाहिए। बरसात के दिनों में पेड़ों के पास मिट्टी चढ़ा देना चाहिए जिससे पानी तने से ना लग पाए। बात करें खाद एवं उर्वरक की, तो पपीता जल्दी फल देना शुरू कर देता है, इसीलिए इसे अधिक उपजाऊ भूमि की जरूरत होती है। अतः अच्छी फसल लेने के लिए 200 ग्राम नाइट्रोजन, 250 ग्राम फास्फोरस और 50 ग्राम पोटास प्रति पौधे की आवश्यकता होती है। इसके अतिरिक्त प्रतिवर्ष पौधा 15 से 20 किलोग्राम गोबर की सड़ी खाद, 1 किलोग्राम नीम की खली का चूरा जरूरत पड़ती है। खाद देने की यह मात्रा 3 बराबर मात्रा में देना चाहिए। बात करें सिंचाई प्रबंधन की, तो पपीते के पौधे पानी के जमाव के प्रति संवेदनशील होते हैं, अतः इन्हें ऐसी भूमि में लगाना चाहिए जहां पानी के निकास का उत्तम प्रबंध हो, खास तौर पर जहां अधिक वर्षा होती हो। बात करें निराई गुड़ाई की, तो पपीते का बाग साफ सुथरा होना चाहिए, इसमें किसी भी प्रकार का खरपतवार नहीं होना चाहिए। प्रत्येक सिंचाई के बाद पौधों के चारों तरफ हल्की गुड़ाई अवश्य करना चाहिए। पौधों के आसपास गहरी गुड़ाई या जुताई नहीं करनी चाहिए। गहरी गुड़ाई करने से खुराक लेने वाली जड़ें कट जाती हैं और पपीते के पौधे के 3 से 4 फीट तक क्षेत्र में खरपतवार नियंत्रण आवश्यक होता है। जैविक पलवार के प्रयोग से खरपतवार नियंत्रण किया जा सकता है और मिट्टी में नमी भी अधिक समय तक सुरक्षित रखी जा सकती है। बात करें अंतर्वर्तीय फसलें की, तो किसान भाइयों आप पपीते के पौधे के मध्य में या पपीतों के बीच में प्रथम वर्ष में कम बढ़ने वाली सब्जियां जैसे फूलगोभी, पत्ता गोभी, प्याज, लहसुन आदि की खेती कर सकते हैं। तो एक साथ आप दो खेती कर सकते हैं और अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। दूसरी साल से तो आपके पपीते में फल आना शुरू हो जाएगा, तो आपको काफ़ी अच्छे फायदे हो जाएंगे। बात करें इसमें कीट या रोग नियंत्रण की, तो यह कीट सफ़ेद मक्खी लगती है इसमें, तो यह कीट पपीते की पत्तियों का रस चूसकर हानि पहुंचाते हैं तथा विषाणु रोग फैलाने में भी सहायक होते हैं। इसके नियंत्रण के लिए इमिडाक्लोप्रिड 17.8 SL दवा की 100 से 120 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर की दर से अथवा थायोमिथॉक्सॉम 25 WG दवा की 100 ग्राम मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करना चाहिए। इससे आपकी लाल मकड़ी, कीड़े, मच्छर, मक्खी, इल्ली सब खत्म हो जाएंगे।
बात करें फल तोड़ाई की, तो पपीते के फल की यदि सही समय से एवं सही ढंग से तोड़ाई न की गई हो तो अच्छी कीमत नहीं मिल पाती है, क्योंकि पपीता एक जल्दी खराब होने वाला फल है। फल को पेड़ पर तभी तक रखते हैं जब तक कि फल परिपक्व न हो जाए, किंतु पेड़ पर फल अधिक पका हुआ नहीं होना चाहिए। पकने पर कुछ प्रजातियों के फल पीले रंग के हो जाते हैं और कुछ प्रजातियों के पकने पर भी हरे रहते हैं। फल की ऊपरी सतह पर हल्की खरोंच लगने से यदि पानी या दूध जैसा तरल पदार्थ ना निकले तो समझना चाहिए कि फल परिपक्व हो गया है। पपीते का पौधा लगाने के 6 से 7 माह बाद फूल व फलना प्रारंभ कर देता है। फल पौधों पर लगने के 10 से 11 माह बाद तोड़ने योग्य हो जाते हैं। फल तोड़ते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि उन पर किसी भी तरह की खरोंच या दाग धब्बे ना पड़े, अन्यथा उन पर कवकों का प्रकोप हो जाएगा, इससे फल सड़ जाता। तो इस तरीके से हमारे किसान भाई पपीते की खेती कर सकते हैं और कम जमीन से अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं। किसान भाइयों, आपको वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी, इसे लाइक और शेयर कीजिए। आपके इसके अलावा जो भी डाउट है, किस तरह की जानकारी आप प्राप्त करना चाहते हैं, हमें कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए smart business plus YouTube channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को, ताकि आने वाली हर एक खेती किसानी की जानकारी मिल सके। और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।